अगर प्रेगनेंसी में अजवाइन खा लिया तो डेफिनेटली मिसकैरेज हो सकता है। आपको भी ऐसा किसी ने डराया होगा। अगर आपके साथ ऐसा हुआ है तो मुझे कमेंट ज़रूर करें, बताएं अपना एक्सपीरियंस। लेकिन क्या प्रेगनेंसी में अजवाइन खाने से गर्भ गिर जाता है, रिस्क होता है या फिर कॉम्प्लिकेशन आ जाता है? ये सारी चीज़ें आज मैं आपको क्लियर करने वाली हूँ। साथ में अमेजिंग बेनिफिट्स भी बताऊंगी, कितना फ़ायदा हो सकता है आपको अजवाइन से प्रेगनेंसी में, लेकिन कैसे, तरीका भी समझेंगे। नमस्कार, स्वागत है आपका YouTube Mom चैनल में। प्रेगनेंसी में अजवाइन खाया जा सकता है और जहां तक बात है मिसकैरेज की, तो आइए इसको समझते हैं। अजवाइन पूड़ी में, पराठे में, अचार में, कई सब्जियों में जो पांच चीज़ों का मिक्स तड़का लगता है उसमें भी अजवाइन का इस्तेमाल होता है। अरबी की सब्जी में अक्सर आपने देखा होगा अजवाइन का तड़का दिया जाता है। तो अजवाइन नुकसान कैसे दे सकता है? अजवाइन जब आप लेते हैं तो प्रेगनेंसी में जो गैस बहुत ज़्यादा बनती है, सपोज आपने पराठा है, पूड़ी बनाई, चपाती बनाई, उसमें थोड़ा सा अजवाइन ऐड किया तो आपका डाइजेशन अच्छा रहता है, डाइजेशन को स्टिमुलेट करता है, डाइजेशन को अच्छा लगता है, ब्लोटिंग कम होती है, गैस कम बनती है, भूख खुल के लगती है और खाना खाने के लिए इच्छा आती है अंदर से। तो अजवाइन डाइजेशन को बहुत अच्छा रखता है। प्रेगनेंसी में अगर सर्दी जुकाम हो गया तो अजवाइन की धूनी लेना, जिसको तवे पे हल्का गर्म तवे पे रख के और आप ब्रीथ अगर लेते हैं तो आपको बहुत आराम मिलता है। अगर थायराइड है आपको तो कोलेस्ट्रॉल को कम रखता है अजवाइन, हाई डेंसिटी कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है जिससे आपका हार्ट हेल्थ अच्छा रहता है, शरीर पे आई सूजन को भी कम करता है, एंटीबैक्टीरियल और एंटीफंगल भी होता है। इतने सारे लाभ हैं अजवाइन के, लेकिन नुकसान कब कर जाता है अजवाइन? जब आप बहुत ज़्यादा मात्रा में अजवाइन का सेवन कर लेते हैं, सपोज आपने अजवाइन की चाय ही बनाकर पी ली गर्मा गर्म और प्रेग्नेंट हैं, थोड़ा केस भी अगर कॉम्प्लिकेटेड हो या फिर आपकी बहुत जल्दी आपको हीट होता हो, आपके शरीर की प्रकृति वैसी पित्त प्रकृति की है, तो हो सकता है कि अजवाइन आपको नुकसान कर जाए। लेकिन आप अजवाइन को अगर सीमित मात्रा में, कम मात्रा में वाइजली यूज़ करते हैं तो अजवाइन की प्रेगनेंसी में बहुत ज़्यादा फायदे होते हैं। इवन कई बार Ajwain ka pani, या रात भर भिगोया अजवाइन को आपने, सुबह उठ के थोड़ा उसका पानी आपने पिया तो दिन भर के लिए डाइजेशन अच्छा रहता है। तो अगर आपका केस कॉम्प्लिकेटेड है अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें अजवाइन यूज़ करने से पहले, लेकिन प्रेगनेंसी में अजवाइन सेफ है। आशा करती हूँ ये जानकारी आपको लाभ ज़रूर देगी। अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.